नमस्कार फ्रेंड्स, Pratiksha'z kitchen world में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं सभी का फेवरेट Tomato soup. चाहे कोई बीमार हो, चाहे कोई शादी या फंक्शन हो, छोटा हो या बड़ा हो, सभी को ये सूप बहुत पसंद आता है। और आप देख सकते हो कितना सुंदर इसका कलर है और कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है। और ख़ास बात यह है कि ना हमें मिक्सर की ज़रूरत पड़ने वाली है और ना ही हम cooker में इसे बॉईल करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं Tomato soup की रेसिपी। Tomato soup बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं चार बड़े साइज़ के Tomato. Tomato लेते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको देसी जो Tomato होते हैं तो वो ना लेते हुए आपको इस तरीके के हाइब्रिड टमाटर लेने हैं। इसे वैशाली टमाटर के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में पल्प होता है और खट्टापन बहुत कम होता है, इसलिए सूप बनाने के लिए हमेशा इस इन्हीं Tomato का इस्तेमाल आप करें। इसी के साथ मैंने लिया है लहसुन और अदरक। तो Tomato को इस तरीके से ऊपर से हम थोड़ा सा काट लेंगे और हम Tomato को अब छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो लहसुन बेशक इसमें स्किप कर सकते हो, लेकिन अदरक को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि अदरक का जो थोड़ा सा तीखापन है वो गले में जाने के बाद में हमारे गले को राहत देता है, इसलिए अदरक को स्किप ना करें। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे Tomato कट हो चुके हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल मिलाते हैं। मैंने दो टीएसपी ऑलिव ऑयल डाला है, आप चाहो तो नॉर्मल तेल भी डाल सकते हो। इसी के साथ मैंने डाला है थोड़ा सा बटर। तो चलिए अब इसके अंदर हम डाल देंगे लहसुन और अदरक। तो हमें इसे बहुत कुक नहीं करना है, हल्का सा एक मिनट तक हम इसे कुक करेंगे ताकि इसके अंदर का कच्चापन हट जाए। अगर ये ज़्यादा कुक हो जाएगा तो स्वाद बिगड़ जाएगा, इसलिए इसे बहुत ही थोड़ा सा हमें कुक करना है। ये जैसे ही कुक हो जाएगा इसमें हम मिला लेंगे कटे हुए टोमेटोज़ और इसे भी हम अच्छे तरीके से कुक करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप Pratiksha'z kitchen world में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करना ना भूलें। और इसी के साथ मैंने कई सारी अन्य रेसिपीज़ भी शेयर की है, इसे भी एक बार आप ज़रूर देखें। तो चलिए अब हम Tomato को कुक करते हैं और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है ताकि Tomato जो है वो जल ना जाए। और इसे हम तब तक कुक करेंगे जब तक कि ये गल ना जाए। तो देखिए अब ये Tomato कुक हो गए हैं और इसमें मैं डाल रही हूँ वन टी बी एस पी चीनी, half T B S P black pepper और half T B S P white pepper.
अगर ब्लैक पेपर ज़्यादा डालेंगे तो हमारे जो सूप का कलर है वो चेंज हो जाएगा, इसलिए मैंने half T S P white pepper powder डाला है। और इसी के साथ अब हम ऐड करेंगे फोर कप वाटर। तो फ्रेंड्स, Tomato जो थे वो काफ़ी बड़े साइज़ के थे, इसलिए यहाँ पे मैंने चार कप पानी डाला है। और अब हम लीड रख के इसे कुक कर लेंगे। हमें तब तक कुक करना है जब तक कि इसके छिलके अलग ना हो जाए। तो थोड़ी ही देर में ये अच्छे से कुक हो गए हैं और चलिए अब हम इसे स्टेन कर लेते हैं। क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से कुक हुए हैं, इसलिए स्टेन करने में हमें बहुत आसानी रहेगी। तो इसे हम थोड़ा सा प्रेस करते हुए चम्मच के हेल्प से इसे स्टेन कर लेंगे ताकि इसके छिलके, अदरक, लहसुन, इसका जो स्वाद है वो अंदर आ जाए और रेशे जो है वो सारे निकल जाए। तो स्टेन स्टेनर के नीचे जो भी हमारा Tomato का पल्प है वो सारा हम निकाल लेंगे। तो देखिए, अब यहाँ तक की जो प्रोसेस है, इसमें जो सूप बना है, ये सूप आप छोटे-छोटे बच्चों को दे सकते हो पीने के लिए। बेशक इसमें थोड़ा सा काला नमक आप कम कर दें और अदरक की मात्रा भी और थोड़ी सी कम कर दे। तो ये सूप जो है वो छोटे बच्चों के लिए या फिर जो बहुत ओल्ड एज होते हैं उनको आप दे सकते हो, उनके लिए ये सूप बन के तैयार हो चुका है। कितना आसान था इसे बनाना और कितना फटाफट भी ये बन चुका है। कलर भी आप देख ही सकते हो कितना सुंदर आया है। तो चलिए अब हम इसे थोड़ा सा और थिक करते हैं। थिक करने के लिए यहाँ पे मैंने गैस पे फिर से जो हमने सूप बना लिया था इसे डाल दिया है। हल्का सा मैं नमक ऐड कर देती हूँ क्योंकि नमक थोड़ा मुझे कम लग रहा था। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे कॉर्नफ्लोर। आप चाहो तो इस सूप को ऐसे ही पी सकते हो, चाहो तो इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल सकते हो। मुझे बहुत ज़्यादा थिक सूप पसंद नहीं है, इसलिए मैंने एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है और इसके अंदर डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। इसकी हम स्लरी बना लेंगे और स्लरी बनाने के बाद में इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके सूप के अंदर मिक्स करेंगे। जैसे ही आप इसे सूप के अंदर मिक्स करोगे, कंटिन्यूस स्टेयर करते हुए ही आपको इसे कुक करना है ताकि इसके अंदर लम्स ना बने। जब हम कॉर्नफ्लोर ऐड करते हैं तो इसके बाद में इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है। आप देख सकते हो ये हल्का सा वाइटिश हो गया है और इसमें थोड़ा सा झाग जैसे जो होता है वो भी आ गया है। तो ये दो मिनट, सिर्फ दो मिनट कुक करने के बाद में हमारा Tomato soup बनके रेडी है।
तो आप आप चाहो तो Bread क्रम्स जो हमें बनाने हैं, Bread को छोटे छोटे टुकड़ों में काट के और इसे ऑयल में फ्राई कर सकते हो, या फिर मैंने जैसे किया है वैसे आप कर सकते हो। मैंने पहले Bread को टोस्ट किया था, लेकिन वो उतने क्रंची नहीं हो पाए, इसलिए मैं अब तवे पे इसे थोड़ा सा बटर लगा के और ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। और देखिए ये कितना हेल्दी और कितना क्रंची Bread क्रम्स भी बन गए हैं। तो बन गई हमारी रेसिपी।
तो मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।